1-1-2014 को स्टॉक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टॉक प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब स्टॉक प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 को स्टॉक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टॉक प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब स्टॉक प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए दोनों स्टॉक मां इंवेस्ट किये 6 साल बाद इस इंवेस्टमेंट की वेल्यू हो गई मार्च 2020 में इंवेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करन्ट वेल्यू है यही एक लाग रुपए की अगर हमने एट परसेंट की वेल्यू है इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8 परसेंट के मुकाबले निफ्टी ने कितने परसंटेज का रिटन दिया दोनों स्टॉक्स ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनर है आज अगर किसी को एक लाग रुपे इंवेस्ट करने है तो वो क्या करे दोनों में से किसी स्टॉक में इंवेस्ट करे निफ्टी 50 स्टॉक्स में इंवेस्ट करे या FD में करे दोनों शेर के और निफ्टी के एन्योलाइज रिटन परसंटेज हमने देखे वही रिटन परसंटेज अगर बविश्य में भी कंटीनी होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा आए दिखते हैं अजण औरन्ते हैं झाल झाल thank you